हेलो दोस्तों, ये जो पेपर है वो AEC mil Hindi का सेकेंड सीटिंग का जो पेपर हुआ था बी ओ है, ठीक है। और इसमें दो घंटा का समय मिला था, फुल मार्क्स पचास का है, ठीक है। देखिए आज के दिन दो सीटिंग में पेपर हुआ था, first sitting and second sitting, ठीक है। और आगे इसका एक दिन और एग्जाम होगा, ठीक है, फर्स्ट सीटिंग में और सेकंड सीटिंग में, ठीक है। क्योंकि इतना ज़्यादा इसमें स्टूडेंट्स होते हैं ना कि इसका एग्ज़ाम दो दिन में कराया जाता है, एक दिन में दो सीटिंग, फिर एक दिन में दो सीटिंग। तो आज हम बताने वाले हैं इसका आंसर की। तो जो स्टूडेंट एग्जाम दे दिए वो अपना आंसर मैच करेंगे, और जिनका नेक्स्ट डे एग्जाम है, कल एग्जाम है, वो सभी स्टूडेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोग देख के यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका पूछने का पैटर्न कैसा है, क्वेश्चन किस प्रकार से पूछ रहे हैं, किस पैटर्न पर आधारित पूछ रहे हैं, ठीक है। ये हमारा सेकेंड सिटिंग का पेपर है, समय दो घंटा, फुल मार्क्स पचास, ठीक है। देखिए सबसे पहले आप सभी को पता है कि एक एक मार्क्स का पाँच क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और इसमें ऑप्शन भी आपको दे रहा है और ऑप्शन मात्र दो ही दे रहा है, ठीक है। और देखिए ऑप्शन में जो दे रहा है ना वो बहुत ही अच्छा तरीका से आप लोग इसका आंसर को टिकआउट कर सकते हो, ठीक है। और मैं ये दावा के साथ कह सकता हूँ आप सभी को कि इसमें लगभग लगभग सभी स्टूडेंट सही करके आए होंगे, क्योंकि आप जितना क्वेश्चन पढ़ रखे हैं इसके पहले, ठीक है, लॉन्ग टाइप से क्वेश्चन, उसी से सारा यहाँ पे एक एक नंबर का क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे पहला में बोला गया कि निम्नलिखित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर दें। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक एक नंबर का पांच क्वेश्चन पूछा गया। पहला क्या कि Prayojanmulak Hindi के लेखक हैं, तो आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी कि विनोद गोदरे, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, इसका जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा हो जाएगा, बट एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। मैंने आंसर को देखा नहीं और मैंने सर्च भी नहीं किया और डायरेक्टली मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो एक बार आप गूगल में जाकर सर्च कर लीजिएगा कि Prayojanmulak Hindi के लेखक कौन है, ठीक है, ठीक है। बट मेरे अकॉर्डिंग विनोद गोदरे ही होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं खा नंबर, किसी अधिकारी को लिखे पत्र को कहते हैं। जब हम लोग किसी भी अधिकारी को पत्र लिखते हैं तो क्या वो औपचारिक होता है या कि अनौपचारिक होता है? तो किसी भी अधिकारी को जो लिखा गया पत्र होता है वो हमारा क्या होता है, औपचारिक पत्र होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे। यहाँ पे गा नंबर में पूछा गया कि मेमोरेंडम का अनुवाद है, मेमोरेंडम का अनुवाद क्या है, तो इसका ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा यानी कि ज्ञापन। क्या हो जाएगा इसका, ज्ञापन हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आपका घा नंबर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का उदाहरण है, तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का उदाहरण है समाचार पत्र, सॉरी टेलीविज़न, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का उदाहरण क्या हमारा, टेलीविज़न, यानी ऑप्शन नंबर दूसरा टेलीविज़न। अंगा में है क्या प्रतिवेदन का अंग्रेजी अनुवाद है, प्रतिवेदन का अंग्रेजी अनुवाद क्या है, तो रिपोर्ट। प्रतिवेदन को हम लोग रिपोर्ट भी कहते हैं, क्वेश्चन के आंसर में भी कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि दूसरा में निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों पर उत्तर देना, जो कि पंद्रह पंद्रह मार्क्स का है, पांच क्वेश्चन दिया रहा था, उसमें से कोई तीन प्रश्न पर आपको उत्तर देना होता है। पहला क्या पूछा गया कि Prayojanmulak Hindi की उपयोगिता पर प्रकाश डालना, जो मैंने आप लोगों को question answer करवाया था वो भी आंसर लिखिएगा, चलेगा, ठीक है। क्योंकि Prayojanmulak Hindi की उपयोगिता भले ही बोल रहा है, ठीक है, लेकिन आप लोगों को पहले इसका अर्थ लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए खा नंबर में कि मीडिया लेखन क्या है, इसके महत्व पर प्रकाश डालें, ठीक है, मीडिया लेखन। चलिए फर्स्ट सीटिंग में भी Prayojanmulak Hindi से आया है, सेकंड सीटिंग में भी Prayojanmulak Hindi से आया। फर्स्ट सीटिंग में मीडिया लेखन से भी आया था, तो सेकंड सीटिंग में भी मीडिया लेखन से आया, तो क्वेश्चन कुछ कुछ मैच कर रहा है। अब देखिए, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि थर्ड और फोर्थ सीटिंग में भी मैच करेगा, तो जी हाँ, आपको सिलेबस से बाहर नहीं देगा, जितना है जितना क्वेश्चन पढ़ा है उसी के अंदर से आएगा। लेकिन जो फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग का पेपर रहता है ना, वो कुछ ज़्यादा ही मैच करता है। इसी प्रकार से नेक्स्ट डे जिसका भी एग्जाम है, जो भी स्टूडेंट का एग्जाम है, तो उसका भी जो फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग का होगा वो दोनों पेपर लगभग लगभग मैच करेगा, ठीक है। गा नंबर में झारखंड के प्राकृतिक सौंदर्य, जो कि मैंने आप सभी को निबंध दिया था, इस पर पांच निबंध मैंने सेलेक्ट किया था और उनमें से देखिए एक यहाँ पे आ गया, ठीक है, कि झारखंड के प्राकृतिक सौंदर्य पर निबंध लिखें। आपको निबंध लिखने का मैंने ट्रिक भी बता रखा, अगर नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख लीजिए। नेक्स्ट आपको एक पत्र भी लिखने के लिए मिला है, ठीक है, मैंने आप सभी को बताया था कि पत्र भी लिखने के लिए आ सकता है और निबंध भी। पत्र लेखन कितने प्रकार के होते हैं वो आपको सबसे पहले जवाब देना है कि पत्र लेखन दो प्रकार के होते हैं। शहर में जल जमाव को लेकर किसी दैनिक पत्र के संपादक को पत्र लिखें, ठीक है। और यहाँ पे देखिए शहर में आपका क्या हो रहा है, जल जमाव हो जा रहा है, तो इसके रिगार्डिंग आप दैनिक पत्र के संपादक को क्या करना है, आपको पत्र लिखना है। अब ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर सिर्फ इतना ही नहीं लिखना है कि पत्र लेखन दो प्रकार के होते हैं, बस नहीं। पत्र लेखन क्या है, इसके दो प्रकार हैं, औपचारिक अनौपचारिक, जो कि मैंने आंसर औपचारिक का अलग अनौपचारिक का अलग करवा दिया। वो सभी लिखने के बाद लास्ट में आपको एक पत्र का एग्जाम्पल आपको दे देना है, किसके पास, तो दैनिक पत्र के संपादक को पत्र लिखने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, अंगना प्रारूपण से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालें। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों, जो पढ़ाया गया वही सब क्वेश्चन आ रहा है, बस थोड़ा सा आपको दिमाग लगाने की जरूरत है, ठीक है। बाकी सब कुछ क्वेश्चन आंसर सेम वही सब हैं, ठीक है, जो आप सभी को पढ़ाया गया। बहुत ही आसान पेपर है हिंदी, और ऑलरेडी हिंदी पेपर आसान होता भी है, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।